प्रियों अपना पल्टा ना लेना परंतो क्रोध को अवसर दो क्योंकि लिखा है पल्टा लेना मेरा काम है प्रभू कहता है मैं ही बदला दूँगा देखिए भाई और बेहनों जब हम इस संसार में जीते हैं अलग-अलग प्रकार के लोगों से हमारी मुलाकात होती है अलग-अलग प्रकार के लोगों के साथ हमारा संबंध रहता है जब लोग हमें उनके शब्दों के द्वारा हर्ट करते हैं हमें दर्द पहुंचाते हैं परमिश्वर का वच्चन हमें कहता है तुम बदला ना लो देखें ये असंभव है कि लोग हमें चोट ना पहुंचाए प्रभु येश्व खुद कहते है लोग का रचे तो समचार उसके सत्रवे अध्याई के पहले आयत में कि ये होई नहीं सकता कि ठोकरे ना लगे अरे ठोकर तो तुम्हें लगेंगे प्रभु येश्व कहता है जब आप इस संसार में रहते हो ठोकर तुम्हें अवश्या लगेगा क्यूंकि हम क्या करते हैं लोगों के साथ मिलते जूलते लोगों के बीच में रहते हैं अलग-अलग प्रकार के लोग हमारे साथ हैं हमारे घरों में, हमारे दफ्तरों में, हमारे आसपडोस में और लोग अलग-अलग रीती से हमें चोट पहुंचाएंगे उनके शब्दों के द्वारा, कहीं बार उनके व्यवहार के द्वारा, कहीं बार हमारे पीट पीचे चुगली करकर कहीं बार हमें पता चल जाता है रहे हाँ ये लोग सामने से मुस्कराते तो है लेकिन पीट पीचे ये सब बोलते है हमें क्या करना है बदला लेना है नहीं प्रभु येशु हमें कहता है परमेशुर का वचन हमें सिखाता है कि पल्टा लेना तुम्हारा काम नहीं है, वो मेरा काम है, वो मेरे उपर छोड़ दो, यहोँ परमेशुर कहता है तुम्हें क्या करना है? शमा करना है, आगे बढ़ते रहना है देखें, यह सिध्धांत जो है, पुराने नियमें हम एक व्यक्ति के जीवन में बड़े साफ तरीके से देख सकते है और वो है दाउद दाउद को शावल राजा अलग-अलग समय पर मार डालने की कोशिश करता है कहीं बार वो अपने हत्यार से दाउद को मार डालने की कोशिश करता है वो अपने भाला उठा कर दाउद की उपर फेकता है दाउद वहां से बच जाता है उस समय लेकिन दाउद ने क्या किया? क्या उसने बदला लिया? क्या उसने वो भाला वापस खीच गिये शौल की ओअपर फेका क्या वो डर पोक था दिखे हम सब जानते हैं कि दावत बिल्कुल डर पोक नहीं था क्योंकि उसने अकेले एक शेयर को और एक भालू को मार दाला था तो वो डर्ता नहीं था फिर उसने क्यों नहीं फिका क्या उसका निशाना सही नहीं था अरे उसका निशाना बिलकुल पर्फेक्ट था क्योंकि हम जानते है कि उसने एक पत्थर से पहली बारी में गोलियात को मार डाला था तो उसका निशाना भी बिल्कुल पर्फेक्ट था लेकिन दावूद ने वापस उस भाले को फेका नहीं उसने बदला नहीं लिया वो वहाँ से हट लिया और हम देखते हैं कि शावल दावूद को मार डालने के लिए फिलिस्तियों के साथ युद्ध में दावूद को भेशता है और यह चाहते हुए कि उस युद्ध में दावूद मर जाए लेकिन वहाँ भी परमेश्वर दावूद को बचाता है हम देखते हैं कहीं बार शाउल खुद दाउद को मार डाले के लिए उसके पीछे हो लेता है और हम वच्चन में देखते हैं कि कहीं बार जैसे हम सोचते हैं दो बार परमेश्वर शाउल को दाउद के हाथों में दे देता है जैसे हम कहते हैं न कि अरे ये तो परमेशवर द्वारा दी गई मौका है दो बार ऐसे मौकों को हम देखते हैं दो बार दाउद की हाथ में बिना किसी हत्यार के शाओला के गिर पड़ता है लेकिन दाउद उसको दोनों बारी छोड़ देता है उसके साथ जितने लोग थे सब लोग कहते हैं अरे ये प्रभू के द्वारा तुझे मिली गई एक बहुती सुनेरा मौका है, इसे मार डालो, लेकिन दाउद का एक सिधान्त था, वो कहते हैं बदला लेना मेरा काम नहीं है, वो परमेश्वर का काम है, चाहे ये मौका खुदा के हाथ से मुझे मिला हो, मैं इसके उपर हाथ नहीं रखूँगा, क्योंकि बदला या पल्टा लेना मेरे हाथ का काम नहीं है, और परमेश्वर ने उसके उसे धान्त को आदर किया, क्योंकि हम बात में दिखते हैं कि हाँ, परमेश्वर यहुवा ने खुद पल्टा लिया, कैसे हम देख पाते हैं कि य यही शावल जिसने दावुद को अपने हत्यारों से मार डालने की कोशिश की, फिलिस्तियों के साथ युद में मार डालने की कोशिश की, उसी शावल को परमेश्वर फिलिस्तियों के साथ के युद में उसके अपने हत्यार के उपर गिर कर शावल की मृत्यू होती है। व्लाह ना लो, तुम पलटा ना लो. ये तुम्हरा काम है और मुझे पर छोड़ो दो. तुम्हे क्या करना है? शमा करना है, आगे बढ़ता है. शमा करना है, आगे बढ़ता है. देखिए भाई और बैनो, इस संसार में जैसे हम लोगों के बीच में जीते हैं, लोग हमें ठोकर पहुंचाएंगे, लोग हमें दर्द पहुंचाएंगे, हमारी चुगली करेंगे, हमारे पीट पीछे बोलेंगे, उनके व्यवहार से हमें दर्द होएगा लेकिन हमें बदला नहीं लेना है हमें कुछ भी नहीं करना है हमें ख्षमा करना है उनको आशिशित करकर प्रार्थना करना है और हमें हमारे जीवन में आगे बढ़ते ही रहना है इस प्रकार ख्षमा करकर आगे बढ़ने में प्रभू आप सब को मदद करें God bless you.